करारादे-रादे सभी-कृष्णवस को अविशाज में आपको स्वागत है और अविशाज के सभी वीडियो को देखने के लिए कन्यूनोवब नूसर डूले ड़ियो को देखने के लिए सब्सक्राइब की जे अविशाज और बेल बटन दवाना ना भूले तो आज हम बनाएंगे मेरे कन्णू और नन्णू का बैड जो कि यह संतिंग बारावाय आठ की यह है जो उपर और नीचे यहाँ पटी देख रहे हैं यह मेरी बेटी की स्टडी टेबल थी तो उसकी चेर थी जो नियू में ही तूट गई थी तो यह मैंने समाल के रखे थे क् यह मैं गोल डंडी कटवा करके लेकती है 9 इंचे से कीलों से ठोबडिया है अच्छे से यहाँ पर हम नैंस को इसका बैड़ चानाज इए इस तरीक से पर्दें लगे होता हैं तो यह मैं लिक हैं हो ओर कॉप और यह मैं इस तरीक से उपर कशिए का उप मॉस्किटो नेट बनाने वाले यानि मच्छर दानी जैसे बनाने वाले या कर्टेंस आप कह सकते हैं और यह है ब्लू कलर का सिल्क का एक कपड़ा जो मुझे ऐसा लगता है कि ब्लू ग्रीन डैड कापी अच्छा कॉम्बिनेशन आएगा बाकी देखते हैं बनाने के बाद मे कि क्या बनता है और यह मैंने लिया है कार्डबोर्ड अभी मैं इस पे कट करूंगी एक कॉपी पैंसल से क्योंकि यहाँ पर एक छोटा सा मुझे सिरियाना टाइप बनाना है एक तरफ बस एक तरफ बनाऊंगी सिरियाना और नहीं बनाना है चाहो तो आप नहीं भी बना सक बना रही हूं बाकि चलो स्टार्ट करते हैं मैं सबसे पहले और हाँ एक लास्ट चीज यह मैंने लिया है आरो के आप जब चेंज करवाते हो उसमें जो भी कैंडल वगिरा होते हैं तो इसमें यह निगलते हैं इनके समाल के रख लेती हूं मिर पास 7 है 8 नहीं 8 होते तो मैं को इस तरीके से इस तरीके से जॉइंट करके इसके पाएं बनाती बट है नहीं और लकडी कट्वाना में से मिस हो गया तो अभी जासे की लोगडाउन है तो डेली डेली शॉप्स नहीं खुल रही है तो यह मैंने कपूर की छोटी टी बिली है मैं सोच रही हूं इसको इस ग्लूगन कर लिया गरम मेरा एक्स्ट्रेंशन बोर्ड कहीं और लगा हुआ है तो मैं इसको इस तरीके से यहां पर एक उससे चिपका करके इस लेस को लगा करके और लगा करके इसके राउंड न लगा लूंगी आप अभी देखेगा तो आप देख सकते हैं मैंने एक स्ट आप देख सकते हैं मैंने इस तरीके से इसके पिछे ग्लू लगा लिए और अब मैं इस तरीके से पेस्ट करूंगे आप देख रहे हैं पाएं जैसे बनते जा रहे हैं देखो कितने सुन्दर क्यों थोड़ा उंचा से रखना है ना तभी फ्लेयर्स लग पाएंगी आप य जैसे सुख जाते हैं हमने इस तरीक से देख लीजिए बैड होगे उंचा और खड़ा होगे अराम से पाएं होता है कांपी सुन्दर लग रहा है अब मैं इसमें फ्लेयर लगाऊंगी जालर लगाऊंगी ठीक है ना इस तरीके से बनाऊंगी आप देख सकते हैं मैंने इस गाइकट लिया है यहां पर इस तरीक से तो मैंने ग्लूव लगाए วry रहा दो चुपका मैंने कहाँए को जाए 묵बन मैं जादा कोई कारी करी नहीं कर रही हूं आपको करना है तो आप बिल्कुर कर सकते हूं मैंने डिसाइड किया है कि मैं इस पर इसे फैब्रिक ग्लू से कुछ से सितारे टाइप चुपका दूँ ताकि सिंपल और सोबर लोग निकल के आए तो आपके चॉइस होती है कि आपको किस तरीके से करना है मैं इस परको से पर जाती है अरे प्लेट तो आप देख सकते हैं, मैंने इसका बैक भी लगा दिया है, बस अभी क्या रहता है, यह जल्लस वह रही है, और यहां पर पड़े लगाने रहे हैं, दिखो, अल्मूस मेरे बागे को बैट डन है, और एक बार थोड़ से पीछे मुझे एक पैच लगाना है, ताकि यह जो खर इस तरीके से मैंने यह एक प्लेट डाल के इसके चार इंची आर डिस्टेंस था फ्लोर से लेकर यहां बैट तक, चार इंची का मैंने चोड़ी पटी-काटी है, और इसके अकॉर्डिंग लंबी आप अंदाज से ले लीजिए, और फिर मैंने एक लेसी और एक लेसी लगा कर दूंगी, फिर उपर कर्टन लगाना सिखाऊंगी बाद में आपको, इसके से पूरी किनोड़े पर लगा रही है, इसे यहां से हाफ लगाओंगी, फिर यहां से हाफ पफ लगा दूँगी, तो आप देख सकते हैं, मैंने बैट बना दिया बाबु का, इसको इस तरीके स तरीके से टाए कर सकते हैं, ठीक है, वो हमारी मर्जी है, लेसे से, अवे ना ने खिया नहीं है, तो मैं पूर कम्टे बताती हूं, यह ऊपर में थोड़ा से रह रहा है, मैं यहां पर भी लेस लगा देती हूं, तो आप देख सकते हो, मेरा बाबु का बैड कम्टे है, उप बैड बैड करे सकते हैं, यहां पर कर सकते हैं, तो इस तरीके से रैड का बैडी है, शुन्तर से रहे हैं, आप सभी को पसंद आया होगा, अगर अच्छा लगा तो कॉमेंट कीजिए शेयर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए राधे राधे